दोस्तों नमस्कार, मैं हूँ आर्किटेक्ट अशोक गोयल। मेरे पीछे रखी हुई जो आप पुस्तकें देख रहे हैं, मैंने लिखी हैं, पाँच साल पहले लिखी थी। और देश के एक मशहूर पब्लिशर ने, जो सिर्फ आर्किटेक्चर एंट्रेंस की नहीं, तरह तरह के एंट्रेंस की किताबें छापते हैं, और उनका कहना है कि उन्होंने 2000 से ज़्यादा प्रकार की किताबें तरह तरह के एंट्रेंस की छाप रखी हैं, चाहे बैंक के ऑफिसर का एंट्रेंस हो, चाहे किसी कांस्टेबल का एंट्रेंस हो, चाहे योगा के किसी एंट्रेंस एग्जाम की किताब हो, चाहे इंजीनियरिंग की हो, चाहे मेडिकल की हो, चाहे फैशन की हो, जितने प्रकार के आप एंट्रेंस एग्जाम सोच सकते हैं, उन्होंने उसकी किताबें छापी हैं। पाँच साल पहले हमारे साथ हमारी किताबों को छापने की चर्चा हुई। उन्होंने एक एग्रीमेंट का प्रारूप हमें दिया, जिसमें वो चाह रहे थे कि हम उनके साथ दस साल का एग्रीमेंट करें। हमारा कहना था दस साल एक लंबा पीरियड रहता है, पाँच साल का एग्रीमेंट करते हैं, उसके बाद देखते हैं हमारे आपके संबंध कैसे चलते हैं। पाँच साल समाप्त हो गए। हमने उनसे निवेदन किया कि अब पुस्तकों की बिक्री के मामले में आप हमारी अपेक्षाओं पर खरे नहीं उतर रहे, तो इसलिए भविष्य में आप हमारी पुस्तकें प्रकाशित ना करें। अब ये बात तो उन्हें कैसे गवारा होगी जब हमारी पुस्तकों से वो अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं। तो उन्होंने उसका एक नया तरीका निकाला। उन्होंने जो हमें बार बार स्टेटमेंट भेजने शुरू किए, उसमें उन्होंने दिखाना शुरू कर दिया, इतनी किताबें छपी, इतनी किताबें वापस आईं, इतनी किताबें रिपेयर के लिए भेज दी गईं, नेट सेल यानी कुल बिक्री इतनी। बार बार किताबें वापसी में दिखाते रहे, बार बार वो रिपेयर के लिए जाती रहीं। मैं नहीं समझ पाता कि क्या ये दुकानदारों पे जा जाके किताबें वापस उठाते हैं, या जिन पाठकों ने किताबें पढ़ ली उनके घर जाके किताबें वापस लाते हैं, फिर उन किताबों को रिपेयर करते हैं और फिर उन किताबों पर नया गत्ता चढ़ा देते हैं और उन फिर किताबों में नए साल के पन्ने ऐड कर देते हैं या नए साल के पन्ने जोड़ देते हैं। और इस सिलसिला पिछले एक दो साल से लगातार इन्होंने चला रखा था। और ये नॉलेज बैंक का पिछले साल की कुल बिक्री इन्होंने दिखाई दस किताबों की। और मजेदार बात देखिए, जिस किताब पे कॉपीराइट मेरा है, जिस पे सर्वाधिकार मेरे हैं, उस किताब को प्रकाशित करने का इन्होंने राइट एक रेपरो बुक्स वाले को भी दे दिया, बगैर मेरे से कोई लिखित परमिशन के। ये किताबें रेपरो बुक्स वाला भी छाप रहा है। रेपरो बुक्स वाला इनको कुछ पैसे देता है, उस पैसे में से मोटा मुनाफा काट के थोड़े से पैसे मेरे हवाले करने के मेरे अकाउंट में दिखा देते हैं।
दोस्तों, यही एक ऐसा कारण है कि देश भर में या तो घोस्ट राइटिंग होती है या पब्लिशर। आप इन गुप्ता जी की किताबें उठा के देख लीजिए, इनके पास राइटर्स नहीं है। हर किताब पे लिखा होता है prepared by team team of expert. जी कौन एक्सपर्ट की टीम है खुदा जाने। इनकी किसी किताब पे लेखक की फोटो नहीं होती। मुश्किल से दस या बारह टाइटल ऐसे इनके होंगे दो हज़ार में से जिस पे किसी लेखक की फोटो हो। और इन्होंने भी हथकंडा अपनाया कि किताबों की बिक्री दिखाओ एक साल की दस, बता दो कि दो ढाई सौ किताबें बची हुई हैं, सवा सौ किताबें बची हुई हैं। और अशोक गोयल जी बैठ के हर साल अगले दस साल तक उन किताबों को संशोधित करते रहेंगे, उसमें अमेंडमेंट के पन्ने हमें देते रहेंगे। और ये तो हमारे हाथ में है कि हम अशोक जी को बताएं कि आपकी दस किताबें बिकी कि पांच किताबें बिकी। दोस्तों, ये सारे कर्मकांड यही रहने हैं। और मैं तो खुद प्रकाशन व्यवसाय से जुड़ा हूँ, खुद ढेरों किताबें छाप के हजारों की संख्या में बेच रहा हूँ। मुझे मालूम है कौन सी किताब दस कॉपी बिकती है, कौन सी किताब दस हज़ार कॉपीज बिकती हैं, कौन सी किताब की हज़ार कॉपी बिकती हैं। लेखक और प्रकाशक का संबंध एक परिवार की तरह होता है और दोनों के संबंध अगर सौहार्दपूर्ण रहेंगे तभी ये परिवार आगे चलता है। परिवार ऐसे नहीं चलता कि आप एक आदमी के साथ लगातार बेईमानी करते जाएं। अब ये बात गुप्ता जी को मैं सब ठीक से समझा नहीं सकता। गुप्ता जी परिवार के महत्व को समझते नहीं हैं। उनके परिवार की अपनी कुछ व्यक्तिगत समस्याएं हैं। सोशल मीडिया पे उनके परिवार की व्यक्तिगत समस्याओं को मैं उजागर करना भी उचित नहीं समझता। गुप्ता जी चाहते हैं कि जीवन में मिठास बनी रहे, हम भी चाहते हैं जीवन में मिठास बनी रहे, लेकिन जीवन में मिठास इस तरीके से नहीं बनती कि प्रकाशक खुलेआम बेईमानी करके झूठे स्टेटमेंट बना के, झूठे अकाउंट्स बनाकर ये चाहे कि लेखक उसकी मिठास की चाशनी या उनके भाईचारे का हलवा खाता रहे। इस सिलसिले में अभी और भी वीडियोस मैं आपको दिखाने वाला हूं गुप्ता जी की किस प्रकार की किताबें हैं और कहां-कहां से सामग्री चोरी करके सबूतों के साथ मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कौन सी विदेशी किताब से कौन-कौन से चित्र बाकायदा उठाकर इन किताबों में छप रहे हैं, जिन किताबों का या तो कोई लेखक होता नहीं या घोस्ट राइटर होते हैं। शुभकामनाएं, नमस्कार।